देगी अपनी Isha mam को गुरुदक्षिणा, दरअसल वो मिलाएगी माँ और बेटे को।
Subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums.
Serial Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin आप देख रहे हैं कि फाइनली सभी को इंसाफ मिल गया है। ईशान ने पूरे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग बुलाई और यहाँ पर आयुष से सवाल किया, पर आयुष तब भी डिनाई कर रहा था कि उसने सभी के साथ कुछ नहीं किया। पर सभी ने कुछ ऐसे सवाल किए, सभी ने जानबूझकर कुछ ऐसी तरह से सवाल किया और इस तरह का जवाब दिया कि आयुष ने खुद ब खुद अपना गुनाह कबूल कर लिया। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि आ, यहाँ पर ईशान मीडिया को भी बुलाता है और सबके सामने ये कहता है कि अगर मेरे कॉलेज से किसी ने भी ऐसी घटिया कोशिश की तो उसे यही सज़ा मिलेगी। वो आयुष को रिस्ट्रिकेट कर देता है इस कॉलेज से और साथ ही जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनको आठ दिन के लिए स्कूल से रिस्ट्रिकेट करता है। जी हाँ, ये सज़ा देता है ईशान सभी के साथ गलत करने वालों को। सभी इस बात पे बेहद खुश हो जाती है, ईशान को thank you कहती है और घर जाकर अपनी Isha mam को कॉल करती है। उन्हें ये तक बताती है कि उसे पता चल चुका है कि ईशान सर आपके बेटे हैं। सभी जानना चाहती है कि आखिर एक माँ और बेटे एक दूसरे से अलग क्यों हो गए, क्यों ईशान सर अपनी माँ से इतनी नफरत करते हैं। आने वाले एपिसोड में बड़ा ट्विस्ट ये है कि सभी कसम खाएगी कि वो जल्द ही अपनी Isha mam को देगी गुरुदक्षिणा और माँ और बेटे को हमेशा हमेशा के लिए एक कर देगी।